हर हर महादेव, जय श्री महाकाल। आज हम मौजूद हैं इंदौर शहर के पश्चिम क्षेत्र में बहने वाले पिलियार वाल नाले के अर्धचंद्रकार मोड़ पर बने भूतेश्वर महादेव मंदिर पर। इस मंदिर का इतिहास करीब साढ़े तीन सौ वर्ष पुराना है। इसे मालगंज गांव, जो आज मल्हारगंज के नाम से जाना जाता है, पंचकुइया शमशान घाट के नज़दीक इस मंदिर का निर्माण महादेव के रूप में प्रतिस्थापित किया गया था। इसे उज्जैन महाकाल की प्रतिकृति भी माना जाता है। इस क्षेत्र में चूंकि पांच कुएं हुआ करते थे, इसी कारण इस क्षेत्र को पंचकुइया नाम दिया गया। यह पंचमुखी प्रतिमा महादेव की सदैवजात, वामन देव, अघोरी, तत्पुरुष, कपालिनी स्वरूप की प्रतिनिधि मानी जाती है। पुराणों के अनुसार ऐसी मान्यता है कि इस प्रकार के शिवलिंग की स्थापना वहीं की जाती है जिस शमशान घाट पर सभी प्रकार के शवों का अंतिम संस्कार करने का प्रबंध हो। यहाँ आने वाली सभी शवों और उनकी आत्माओं के प्रति स्वामी होने के कारण इसे, इस शिवलिंग को, इस मंदिर को भूतेश्वर महादेव का नाम दिया गया। ऐसी मान्यता है कि भारत में नदी नालों का प्रारंभ से ही पूजा पाठ का अधिक काफ़ी महत्व रहा है। यहाँ इनकी पूजा की आती रही है। इनके अर्धचंद्रकार मोड़ों को हमारे धर्म ग्रंथों में अत्यंत पवित्र माना गया और यही वजह रही कि ऐसे स्थानों पर मंदिर आदि का निर्माण अधिक संख्या में हुआ। इस मंदिर में प्रवेश करने पर हम महालक्ष्मी के दर्शन कर पाते हैं और महालक्ष्मी के दर्शन करने के पश्चात जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं तो हमें इस मंदिर में भैरवनाथ और साथ ही महादेव का मूर्ति के स्वरूप में और चौसठ योगिनियों का स्पष्ट रूप से दर्शन करने का यहाँ भक्तों को अपार असीम सौभाग्य आनंद प्राप्त होता है। इस मंदिर में सामने ही महादेव की एक विराट मूर्त नजर आती है और उसके ही सामने हम देखते हैं कि भैरव नाथ विराजित हैं और भैरवनाथ जी के साथ में हम देखते हैं तो चौसठ योगिनियों के स्वरूप में यहाँ पर प्रतिष्ठा की गई है, जिसका दर्शन प्राप्त करके भक्तगण अपना सभी दुख दर्द कष्ट भूल करके असीम आनंद सौभाग्य की प्राप्ति करते हैं। ऐसा माना जाता है कि चूंकि मंदिर शमशान घाट के निकट रहा है, अतः यहाँ पर पूर्व में अघोरियों, वाम मार्गियों और तांत्रिकों का भी आकर्षण बहुत अधिक रहा होगा।
आज इस मंदिर की प्रतिभा और प्रतिष्ठा पूरे इंदौर शहर में अपना एक अलग महत्व, अलग स्थान रखती है। इस मंदिर से जुड़ी कई सारी मान्यताएँ और कई सारी किंवदंतियाँ हैं और कई सारी रोचक घटनाएँ हैं जिसे हम जानने का पूर्ण तरह से प्रयास करेंगे और हम अब महादेव शिवलिंग के भी हम दर्शन करेंगे। अब हम महादेव के उस स्थान पर हैं जहाँ महादेव अपने पूर्ण शिवलिंग में विराजित हैं। यहाँ पर महादेव के साथ में माँ पार्वती और गणेश की प्रतिमा विराजित हैं और साथ ही नंदी महाराज, नंदी बाबा भी हमारे सामने एक अच्छे स्वरूप में यहाँ पर विराजित हैं। इस मंदिर से जुड़ी एक बहुत ही रोचक घटना है जो कि मैं आपके सामने सुनाने जा रहा हूँ। अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अवश्य सब्सक्राइब करें, लाइक करें ताकि आपको ऐसे वीडियो देखने को मिलते रहें। ये दीवार जो महादेव के सामने हमें दिखाई दे रही है, इस दीवार के बारे में बहुत ही रोचक घटना एक जुड़ी हुई है। कहा जाता है कि इस दीवार का निर्माण पूर्व में कई बार करवाया गया। चूंकि ये दीवार शमशान घाट से रोड से लगी होने के कारण में इस दीवार को खड़ा किया गया था ताकि ट्रैफिक आने जाने वाला बाधित न हो, लेकिन कई बार निर्माण कराने के पश्चात भी ये दीवार गिरती चली गई। उसके पश्चात इस दीवार में रोशनदान किया गया और उस रोशनदान के करने के पश्चात में ये दीवार वर्तमान में एक हमारे सामने इस अवस्था में मौजूद है। चूँकि सामने ही शिवलिंग के दीवार के सामने की तरफ, दीवार के पीछे की तरफ शमशान घाट मुक्ति धाम है, तो महादेव का दृष्टि शमशान घाट पर जाती रहे, महादेव वहाँ देखते रहें। इस कारण से उस दीवार में रोशनदान किया गया और रोशनदान देने के पश्चात में आज ये दीवार अब वर्तमान में स्थायी रूप में इस मंदिर में अपना स्थान बना पाई है। इस मंदिर में बहुत ही एक आने के पश्चात में भक्तों को शांति अनुभूति प्राप्त होती है। यह वही रोशनदान है जहाँ से महादेव सीधा अपना दृष्टि शमशान घाट की तरफ डाल पाते हैं। इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि अगर कोई भक्त श्रावण मास भर यदि कोई यहाँ बेल पर चढ़ाए अथवा शिवरात्रि पर सूर्योदय तक जप करता है भूतेश्वर महादेव की, ऐसा करने वाले भक्त के ऊपर सदैव अपनी सारी कृपा बरसाते हैं उसकी मुराद। इस मंदिर में कई सारी बड़ी-बड़ी संगीत की हस्तियाँ यहाँ आकर के अपना कार्यक्रम पेश कर चुकी हैं, जैसे यहाँ पर उस्ताद बिस्मिल्लाह खां साहब भी अपना आकर के शास्त्रीय संगीत का कार्यक्रम पेश कर चुके हैं। अतः ये मंदिर अपनी भव्यता और प्राचीनता और कई सारी दिव्य शक्तियाँ संजोए हुए है।
यहाँ मंदिर के बाहर जब आते हैं तो इस मंदिर में पीछे की तरफ में सीता माता की भी मूर्ति विराजित है और भक्त यहाँ से अपना आनंद प्रसाद ग्रहण करते हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है तो शीघ्र करें, ताकि आने वाले दिनों में आपको मैं और भी ऐसे ही दिव्य और भव्य मंदिरों के दर्शन करा सकूं और उनकी पूरी जानकारियां आप तक पहुंचा सकूं। जय श्री महाकाल।